नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exampathfinder में, जहां हम आपके लिए latest jobs, government exams, admissions और उनसे रिलेटेड जो भी न्यूज़ एंड अपडेट्स होती हैं वो लेकर आते हैं। ये जो सेक्शन है डेली एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स में मैं आपको बताता हूँ डेली की टॉप फाइव वैकेंसीज या उन वैकेंसीज की जो भी न्यू अपडेट होती है जिनके बारे में पता होना चाहिए वो सब मैं इस, इस वीडियो में आपके लिए लेकर आता हूँ। ये रोज़ ग्यारह बजे हमारे चैनल पर पड़ जाती है और इस वीडियो, ये कंपाइलेशन वीडियो है जिसमें मैं एक शॉर्ट में बताता हूँ कि ये jobs की वैकेंसीज आई है या फिर उनसे रिलेटेड अपडेट्स आई हैं। इसके अलावा जो भी मैं इसमें बताता हूँ उसकी एक्सप्लेन वीडियो जिसमें हम नोटिफिकेशन को प्रॉपरली एक्सप्लेन करते हैं वो ऑलरेडी हमारे चैनल पर या तो पड़ चुकी होती है या फिर अगर वो वैकेंसी अभी आई है तो फिर वो अगले एक दो घंटे में पड़ जाती है। तो उसका जो लिंक है वो आई बटन में आपको दिख जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। और इसके अलावा पूरी जानकारी के लिए या नोटिफिकेशन को प्रॉपरली पढ़ने के लिए हमारे platform alert dot exampathfinder dot com पर जाएँ। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो के साथ। सबसे पहली वैकेंसी जिसकी हम बात करेंगे वो है एम्स की, जिसको हम All India Institute of Medical Sciences कहते हैं, जो कि राजकोट वाले एम्स राजकोट की वैकेंसी है ये। और पोस्ट का नाम क्या है? पोस्ट है सीनियर रेजिडेंट की, जो कि नॉन एकेडमिक है। तो नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें ट्वेंटी नाइन है। क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड जो है पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर डॉक्टरेट है। सबसे अच्छी बात इस वैकेंसी की है, क्यों मैंने इसको इस लास्ट लिस्ट में डाला है, वो है वॉक इन इंटरव्यू है। इसमें कोई भी रिटन टेस्ट नहीं है, आपको सिर्फ जाना है और इंटरव्यू देना है वहाँ पे। अगर आपका इंटरव्यू अच्छा होता है, अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपकी जॉब जो है वो पक्की हो जाती है। एज की बात करते हैं तो अठारह वर्ष से लेकर पैंतालीस वर्ष तक के लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी देखते हैं तो सड़सठ हज़ार छः सौ रुपये की सैलरी है इसमें, बेसिक पे है ये। अब बात करते हैं कि वॉक इन इंटरव्यू कब है। वो स्टार्ट डेट जो इसकी है पच्चीस अक्टूबर से बीस नवंबर तक इसके वॉक इन इंटरव्यू चलेंगे। तो ये अब आप सोच रहे होंगे कि ये इतने टाइम तक इंटरव्यूज कैसे हैं, वो इसलिए हैं क्योंकि जैसे कई सारे डिपार्टमेंट में चाहिए। जैसे कि अगर मैं डिपार्टमेंट आपको कुछ एग्जांपल दूं तो बायोकेमिस्ट्री है, डेंटिस्ट्री है, रेडियोलॉजी है, जनरल मेडिसिन है, जनरल सर्जरी। तो ये अलग-अलग डिपार्टमेंट के जो अलग-अलग इंटरव्यू की डेट्स हैं वो डिफरेंट हैं। आप नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ें हमारे प्लेटफॉर्म पर जाके, alert dot exampathfinder dot com पर जाके। तो वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा कि किस डिपार्टमेंट का किस दिन इंटरव्यू है, उसी दिन आप जाएं जिस डिपार्टमेंट में इंटरेस्टेड हो आप। <clears throat> अगली जिस वैकेंसी की हम बात करेंगे वो है Defence Research and Development Authority यानी कि डीआरडीओ की। तो डीआरडीओ में सेप्टेम जो होता है वो हर साल होता है। सेप्टेम को अगर मैं बताऊं तो Centre for Personnel Talent and Management बोलते हैं सेप्टेम। तो अब वो सेप्टेम टेन है इस बार। तो सेप्टेम की जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर और दस हज़ार पोस्ट हैं, डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है। नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो एक हज़ार इकसठ वैकेंसीज हैं इसमें। क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो ग्रेजुएशन चाहिए इसमें। एज की अगर हम बात करें अठारह वर्ष से लेकर पैंतालीस वर्ष तक की आपकी आयु होनी चाहिए इसको अप्लाई करने के लिए। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है ये डीआरडीओ के द्वारा। सैलरी देखते हैं तो उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर पैंतीस हज़ार चार सौ तक की सैलरी रेंज है। डिफरेंट पोस्ट की डिफरेंट सैलरीज है, इसलिए वेरी कर रही है इतनी। स्टार्ट डेट उसकी एप्लीकेशन की वो सात नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि अभी इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट होने में टाइम है और सात दिसंबर तक इसकी एप्लीकेशन विंडो जो है खुली रहेगी। तो एक महीना रहेगा आपके पास पूरा इसको अप्लाई करने के लिए। उससे पहले आप नोटिफिकेशन को ध्यानपूर्वक पढ़ें और देखें कि आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और इंटरेस्टेड हैं। अगली जिस वैकेंसी की हम बात करेंगे वो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की है।
तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का जो combined higher secondary level exam होता है, जिसको हम chsl के नाम से जानते हैं, तो chsl 2020 से रिलेटेड एक अपडेट है। अपडेट क्या आई है कि इसका जो ऑप्शन फॉर्म है वो शुरू हो चुका है। ऑप्शन फॉर्म अपना भर सकते हैं। और अब बात, अब मैं बताता हूँ आपको ऑप्शन फॉर्म होता क्या है। ऑप्शन फॉर्म ये होता है कि जैसा कि chsl जो एग्जाम है या CAG, CGL जो भी एग्जाम होते हैं एसएससी के, वो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए होते हैं, एक साथ कराती है, वो कंबाइन होता है, इसलिए कंबाइंड इसका नाम होता है। तो अब आपको जब आपका सिलेक्शन प्रोसेसर पूरा होता है, आपका रिटन टेस्ट हो जाता है, आपका स्किल टेस्ट हो जाता है, तो आपको फिर ऑप्शंस भरने होते हैं कि जो तीन ऑप्शन आप भरेंगे कि कौन से डिपार्टमेंट आपकी जो प्रेफरेंसेस जिसको कहते हैं, तो आपको प्रेफरेंसेस भरनी होती हैं। तो उसका फॉर्म आ चुका है दोस्तों, जिस, जिन लोगों का भी सिलेक्शन हो चुका है वो अपना ऑप्शन फॉर्म भर सकते हैं अब। तो अगर मैं थोड़ा सा वैकेंसी के बारे में बताऊं तो इस वैकेंसी में 4726 वैकेंसीज थी, जो नंबर ऑफ पोस्ट थी। क्वालिफिकेशन जो जैसे कि नाम में ही है combined higher secondary level exam, तो इंटरमीडिएट चाहिए होता है। 18 से लेकर 27 वर्ष तक के लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर सैलरी देखते तो चौबीस हज़ार से सैंतीस हज़ार सैलरी होती है chsl की। अब बात करते हैं कि ऑप्शन फॉर्म कब से कब तक भर सकते हैं, तो 6 नवंबर से दोस्तों आप इसको ऑप्शन फॉर्म को भर सकते हैं आप अपना, और 26 दिसंबर तक ये जो ऑप्शन फॉर्म की जो डेट है वो खुली रहेगी। अगली जिस वैकेंसी की अब हम बात करेंगे वो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का ही। तो कांस्टेबल की पोस्ट है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की, कांस्टेबल जीडी जिसको बोलते हैं। अब ये डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट में है, किस किस में, बीएसएफ में, सीआईएसएफ में, आईटीबीपी में, सीआरपीएफ, एनसीबी, एसएसएफ और असम राइफल्स, तो डिफरेंट फोर्सेस में है ये। अब बात करते हैं वैकेंसी, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं दोस्तों, मतलब कह सकते हैं कि बम्पर भर्ती है ये। 24,369 वैकेंसीज हैं इसमें। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन, तो एसएससी जीडी में अगर बात करें कांस्टेबल के लिए केवल क्लास 10 चाहिए, तो अगर जिसकी सिर्फ क्लास 10 है उसके बाद भी लोग उसको अप्लाई कर सकते हैं आप। और एज अगर देखें तो 18 से 23 वर्ष तक के लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं आप। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है एसएससी के द्वारा। सैलरी देखते हैं तो 21,700 से लेकर 25,500 तक की बेसिक पे होती है, और अलाउंसेस जो भी होते हैं वो इसके अलावा होते हैं। अगर हम बात करें कि अलाउंसेस मिला के तो आपकी इन हैंड सैलरी 40 से 50 हज़ार तक भी कभी-कभी आ जाती है, अलाउंसेस के डिपेंड करता है वो अलाउंसेस पर। ऐसे बेसिक पे जो है वो 21,700 से लेकर 25,500 तक की है। 27 अक्टूबर से यानी कि कल से इसकी जो एप्लीकेशन विंडो है वो ओपन हो चुकी है, 30 नवंबर तक इसको अप्लाई कर सकते हैं आप। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो इसको जल्दी से जल्दी अप्लाई करें, क्योंकि काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं, नंबर ऑफ वैकेंसी जो है, और सिर्फ क्लास 10 रिक्वायर्ड है। अगली जिस वैकेंसी की हम बात करेंगे वो आईटीबीपी की है। तो आईटीबीपी जिसको हम इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के नाम से भी जानते हैं, तो उसमें असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जिसको एएसआई फार्मासिस्ट यानी कि फार्मेसी में एएसआई की वैकेंसी है। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो 24 है। क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड वो ग्रेजुएशन है इसमें, यानी कि आपको फार्मेसी में ग्रेजुएशन चाहिए। एज जो है वो 20 से लेकर 28 वर्ष तक की आपकी आयु होनी चाहिए, आयु होनी चाहिए इसको अप्लाई करने के लिए। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है आईटीबीपी के द्वारा। सैलरी और पे स्केल की अगर हम बात करें 29,200 से लेकर 92,300 तक की सैलरी होती है दोस्तों इसमें। जो इसकी एप्लीकेशन है वो 25 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है, 25 अक्टूबर और 23 नवंबर तक इसको अप्लाई कर सकते हैं आप, यानी कि 25 अक्टूबर से लेकर 23 नवंबर तक की इसकी एप्लीकेशन विंडो खुली रहेगी।
तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। जो भी फार्मेसी के कैंडिडेट्स हैं जिनको लगता है कि आप फोर्स में जाना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, इसको अप्लाई कर सकते हैं आप। तो आज के लिए का ये बस पाँच वीडियोस थी, जो भी पाँच वैकेंसी आज के लिए बस इतना ही था। Thank you so much for watching the video. Video को लाइक करें, शेयर करें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन भी दबाएँ ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। और डेली ग्यारह बजे हमारे चैनल पर ये वीडियो आती है जिसमें मैं आपको टॉप वीडियो बनाता बताता हूँ, टॉप फाइव वैकेंसीज बताता हूँ। और हमारे platform alert dot exampathfinder dot com पर जाके आप वहाँ भी अपडेटेड रह सकते हैं। और हमारा एप्लीकेशन जो है मोबाइल एप्लीकेशन, उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसका नाम है ई पी एफ ऐप। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मोबाइल एप्लीकेशन से क्या है कि आप अपने फ़ोन के ज़रिए सबसे आगे रह सकते हैं और अपडेटेड रहते हैं नई भी नई वैकेंसी से। Thank you so much.